येस वेलकम माईदियर स्टूटेंट्स येस क्लास तोडेश टूटे भी आर गोंग घूइंग तो डिव इन्च यहांने। हम लोगों को डाइनासॉर के जानकारी सबसे ही और फ폰 र错 जुछ रें taking中國 viruses पार्ग आप किको चुराासिक पार्ग have लोगों को टक बारे में कुछ जानकारी से सुखर नोगों के लिए सबस्ता निस में लिएगा काफी उंचे हुआ करते थे, काफी बड़े-बड़े हुआ करते थे, जब वो चलते थे, तो कैसे पूरी धर्थी कापने लगती थी, जिस जगह पे वो चलते थे, है ना हम लोग ने डाइनसौर जुरासिक पार्क जो मूवी देखी थी, उसमें कुछ ऐसा ही दिखाया गया थ तो इस चाप्टर में हम लोग इन ही डाइनसौर्स के बारे में जानेंगे, पहले क्या है डाइनसौर्स कब रहा करते थे, मिलियन इयर्स एगो वो रहते थे, अब तो नहीं है, अब तो सिर्फ उनके जीवाश में ही हम लोगों को देखने को मिलते हैं, यानि कि उनकी डाइनसौर्स की काटगरी में वो आते हैं और डाइनसौर का इग्जेक्ट मतलब क्या होता है यानि कि टारिबल लजार यानि कि डरावना चिपकली जिसे कहा जाता है, तो डाइनसौर्स यही पते हैं, चई तरह के हुआ करते थे ज़से ज़से जुरासिक पार्क में हम लो ठीक है, तो आज हम इसमें कुछ डाइनसौर के बारे में जानेंगे, तो सबसे पहले आपका क्या है, देखें, फर्स्ट फिगर हम देख रहे हैं, यह देखें, इस डाइनसौर, यह कौन सा डाइनसौर है, इसको हम ट्राइनसौरस रेक्स के नाम से जानते हैं, या शॉट में लिए ते ब्रप में आसे कहते हैं। अक definis पेम पं Skills से अधिए। यहолा से सब्सक्राइब करने सब्सक्राइब नहीं है। इनी पैरों के त्रू ये क्या करते थे चला करते थे और इनकी पूछ कैसी होती थी बहुत ही लंबी होती थी ये ना बैलन्स अपनी सिर और पूछ के ही वज़े से ये क्या करते थे चल पाते थे क्योंकि इनकी टांगे बहुत ज़्यादा वो नहीं हुआ करती थी मजबूत मतलब धीरे धीरे ही चलते थे यह dinoz इनका वजन इतना ज्यादा होता था धि यह 7 तन से भी ज्यादा इनका वजन हुआ करता था इसे हां dinosaur की राजा के नाम से भी जानते थे तो जुरासिक पार्क मुवी में हम लोगों नहीं इसी dinosaur के बारे में में य fps नाम सेजानती है एक होपक यह समझ में आया होगा और आप आजाइड़ur कामटर नाम है इस्स पिनो सारस का होते है कथि करिए नांट जो कि पानी मेरती बभी नाइबatar चंड एक उसले पाषिति पेट स्थेफिंगर गौहं पर इयुस्टिज मेरते हैं थे ता कंश पाषित गें कें ही राग ही हो यह हुप句 ते लिए ते लिए लेक्ष वेरी शॉट इनके देखिए पैर कैसे हैं पैर छोटे हुआ करते थे ठीक है और यह जो इनके पूच में पैडल्स होते थे इसी के सहरे यह क्या करते थे पैर सब्सक्राइब क्लियर हो गया तो यह हो गया स्पेनोसॉरस क्लियर है and after that come on to the next one थर्ड फिगर देखिए है थर्ड यहां हमारा कौन सा दिया हुआ है त्री ट्राइ सेरप्टॉप्स यह ट्राइ सेरप्टॉप्स इसका नाम क्यों पढ़ा है ट्राइ सेरप्टॉप्स यानि कि इसकी क्या होती थी तीन सींगे होती थी यह देखें यहां पर आपको फिगर भी दिख रहा होगा इसकी सींगे वन फू थ्री इसकी क्या होती थी सीं इसके नाम से जाना जाता था है, तीन सिंगों वाला इसका मूँ भुआ करता था है, यह भी बहुत ही खतरनाक, एक तरह से गैंडे की तरह देखने में एक दम गैंडे जैसा ही यह लगता था है, चीक है, ना, पर फोर्थ हमारा कौन सा है, और गिगनो टॉरस के नाम से इसको जाने था, यह बहुत खतरनाक हुआ करता था, यह गिगनो टॉरस, यह सबसे लार्जस्ट कार्नी वोरस से समधे जिए, टीरेक्स से भी ज्यादा यह स्ट्रॉंग हुआ करता था, तो फास्ट मुविंग यह थ था, बहुत ही तेज यह चलते थे, बाकी डाइनसॉर तो धीरे धीरे चला करते थे, बट यह डाइनसॉर क्या देखिए, इसके लेग भी बहुत बड़े हुआ करते थे, शॉर्ट नहीं थे, इसके लेग बड़े थे, तो यह बहुत तेजी से चलता था, क्लियर है, और चैप्टर आप लोगों को डाइनो एरा ख्लियर है तो अब नाओ कम आन तो दा नेक्स चैप्टर नमबर टैन अनिमल कॉजन्स जैसे कि आपके अंकल और आपके आंकल के जो बच्चे होते हैं वो आप लोगों के क्या लगेंगे कॉजन अंकल आंट जो भी होंगे उनके ब खाई बहन होते हो है ना तो इसी तरीके से आपको पता है क्लास एनिमल्स भी आपस में कजन्स होते हैं यानि कि एक जैसे दिखते हैं बट वो एक जैसे होते नहीं है उनका नाम अलग-अलग होता है क्लियर है तो इस चाप्टर में हम क्या करेंगे इस चाप्टर में हम उन् आपके दो ही रम को स्वामसी हो बने कि को अपका ही जा कि भेदा होगा है। लुआ में सब्सक्किन को रेख कर सब्सक्राइबаем में डेखे गें integrity requires a पोके होते हैं लार्जेर दिंग इन डैबिट से क्या उते हैं वे लार्जेर ओते हैं एकलास छीक है के लांगर हेंड लेक्स हैं एफ लांगर उज्ट केसाथ एंदे हैन बहुतईं के साथ तुल बलैक क्षा सीये पो Hybrid क बहुती हैं लंबे होते हैं छीक हैं वाइल जो rabbits है rabbit fall stay the same color year round पूरे साल इनका क्या होते है color same रहता है hairs hairs क्या करते हैं उनका color change हो जाता है from brown to grey brown or grey in the summer गर्मियों में इनका color क्या होता है brown or grey जैसे ही winter होता है तो इनका color change होकर कि क्या हो जाता है यह white color के हो जाते हैं तो clear है यह second difference है कि hairs अपना colors change कर लेते हैं but rabbit always the same fur उनका क्या होते हैं same color पूरे साल उनका होता है तो कोई changes नहीं होता तो clear हो गया hairs क्या होते हैं larger होते हैं than rabbit तो this is hair and this is rabbit देखिए आपको खुद ही difference नज़र आएगा इनकी देखिए hairs के क्या होते हैं ears भी देखिए long हो गए और इनके legs भी लंबे हो गए चीक है clear हो गया come on to the next one देखिए यह second one क्या है tortoise and turtle हम लोग हमेशा कहते हैं ना turtle कभी turtle बोल देते हैं कभी tortoise बोल देते हैं लेकिन उनमें भी difference होता है class अब देखिए tortoise live on land जो tortoise होता है वो land में रहता है while turtle live in water almost all the time turtle होते हैं वो WATER में ही सिर्फ हर समय रहते हैं tortoise has small and sturdy feet the turtle has small and sturdy feet just tortoise होते हैं उनकी फ् heets होते हैं small होते हैं and their legs are bent और turtle होते हैं nest wept की तरह होते हैं continuous जाले के तरह उनका पंजे हुआ करते हैं जिसकी वज़े से वो क्या करते हैं मतलब तैरते हैं पानी में हमेशा तैर सकते हैं फेट और लॉंग क्लाउस की वज़े से क्लियर है तो यह भी डिफ्रेंस पता चल गया टॉट आईज अन टॉटल में ना कम अं टू नेक्स वन अलिगेटर अलिगेटराईड क्रोक डाइड अब देखे ऐलिगेटर और वहben गोलब प्ड़्याइड यूशेवड फे उनका U-shaped होते हैं थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू-थू- देखे, यहां पर क्या दिया है, male deer और antelope के बारे में दिया हुआ है, अब देखिये, यह भी deer, दोनों ही deer होते हैं, दोनों में ही बहुत ज्यादा अंतर नहीं होते हैं, देखने में एक जैसे ही लगते हो, बर्ट इसमें डिफ्रेंस होता है, आप जैसे जो male deer होते हैं उनकी क्या होती है? Sings होती है, have antler which they shed and grow every year. जो हर साल क्या है? बढ़ती है उनकी सिंगे. ठीक है? वाइल जो antelopes होते हैं, जो antelopes होते हैं, उनकी सिंग क्या होती है? पर्मनेंट होती है, वो नहीं बढ़ती है, ग्रोथ नहीं करती है. moreover deer antler are branch, जो deer antler होते हैं, वो क्या होती है? उनकी जो सिंगे होती हैं, वो कैसी branch की तरह होती है? जैसे पेड के branches नहीं फैले-फैले होते हैं, तो वैसे उनकी सिंगे भी फैली होती हैं. बढ़ जो antelopes होते हैं, उनकी सिंगे फैली हुई branch की तरह नहीं होती हैं. क्लियर है तो यह चैप्टर भी आपको समझाया होगा एक बार आप इसको जरूर्ट से पढ़ लीजेगा क्लियर है इसी तरीके से आपका यह 9th और 10 चैप्टर भी कम्प्रीट हो गया है थैंक यू पॉर टोड़े क्लास